तो गाइस आज हम स्टार्ट करेंगे general knowledge with special reference to UT, जो आपके सिलेबस में मेंशन्ड है finance account assistant, sub inspector, inspector के सिलेबस में। तो आज आपने देखा होगा जैसे कि JKSSB ने अपना सिलेबस रिवाइज किया और रिवाइज सिलेबस में उन्होंने जीके का पोर्शन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया है, जिसमें सबसे ज़्यादा जियोग्राफी बहुत ज़्यादा डाली हुई है। तो कुछ जियो के आज हम टॉपिक्स उठाएंगे। सबसे पहला जो टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे that is the physiography of India. तो दोस्तों Physiography of India का क्या मतलब है? Physiography मतलब हो गया the physical structure और फिजिकल अपीयरेंस ऑफ India, कि किस तरीके के लैंड फॉर्म्स आपको इंडिया में देखने को मिलते हैं। अगर आप स्ट्रेट वे ट्रेवल करते हैं फ्रॉम कश्मीर टू कन्याकुमारी, बीच में राजस्थान से होते हुए अगर आप आएंगे तो what you will see, जब कश्मीर से आप स्टार्ट करेंगे तो आपको हाईएस्ट माउंटेन्स मिलेंगे, डीप गॉर्जेस मिलेंगी। उसके बाद जैसे आप पंजाब में पहुंचेंगे तो आपको बिल्कुल प्लेन एरिया मिलेगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता पंजाब क्रॉस करेंगे, राजस्थान की तरफ थोड़ा सा आप मूव करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा पूरा डेजर्ट एरिया। आहिस्ता आहिस्ता वो डेजर्ट बढ़ता जाएगा। फिर डेजर्ट को आप क्रॉस, क्रॉस करते हो राजस्थान महाराष्ट्र की तरफ पहुंचते हैं तो महाराष्ट्र स्टार्ट होंगे, आप देखेंगे आपको वे-, मिलेंगे वेस्टर्न घाट्स, जहाँ पे बहुत ही डेंसली, डेंस फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेंगे। कहीं पे आपको प्लेट्यूज देखने को मिलेंगे। तो इन वेरिएशंस जो हैं फिजियोग्राफिकल स्ट्रक्चर में, उसको देखते हुए हमने Physiography of India में 6 डिविजन्स की हैं कि किस किस पर्सपेक्टिव से, फिजियोग्राफिक पर्सपेक्टिव से। There are 6 physiographic division of India. और सबसे पहले जो डिवीजन है that is great Himalayan range और the Himalayan mountains, जो पार्ट है नॉर्दर्न माउंटेन कॉम्प्लेक्स का भी, जो आपके स्टार्ट होते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ पे ब्लैक कलर का निशान मैं स्टार्ट कर रहा हूं, ये यहां से स्टार्ट होते हैं जे एंड के से, और इनका जो स्ट्रेच है इन सब स्टेट्स को क्रॉस करते हुए अरुणाचल प्रदेश तक जाते हैं। देखिए ऐसे बोलते हैं कि ये माउंटेन यहां से ग्रेट हिमालयन रेंज जो एक्सटेंड होते हैं नंगा पर्वत जे एंड के से लेके नमछा बारवा तक, वहां से ये बेंड लेते हैं, ऐसे बेंड हुए हैं। और यहाँ पे इन हिल माउंटेन्स के डिफरेंट डिफरेंट नेम है, जैसे कि पटकाई बम बोलते हैं इसको अरुणाचल प्रदेश में, नागा हिल्स नागालैंड में बोलते हैं, मणिपुरी हिल्स मणिपुर में बोलते हैं, मिजो हिल्स मिजोरम में बोलते हैं। फिर इनका एक्सटेंशन जाता है म्यांमार में, जहां पे म्यांमार में इनको अराकन योमा बोला जाता है। क्या बोलते हैं म्यांमार में इनको? अराकन योमा। और यही अराकन योमा जो हैं वो एक्सटेंड होते हैं बे ऑफ बंगाल में पहुंचते हैं in the form of island, जिसका नाम है क्या? Andaman and Nicobar island.
ये सिक्स Physiographic फीचर में से एक है, that is what the northern mountain complex, जिसमें एक चीज आती है कि आपका द ग्रेट हिमालयन रेंज। इसको अब हम आहिस्ता आहिस्ता करके सबको एक एक बार एलैबोरेट करेंगे। दूसरी जो फिजियोग्राफिक डिवीजन है वो मैं आपको बताऊं तो दूसरी फिजियोग्राफिक डिवीजन आपको अगर मिलेगी that is the great plains of north India. In great plains of north India को हम इंडो गैंगेटिक ब्रह्मपुत्रा प्लेन भी बोलते हैं। Why? Because they are made up by the action depositional work of this rivers, main Indus, Ganga और ब्रह्मपुत्रा। और ये प्लेन आपको कहां देखने को मिलेंगे? स्टार्ट होते हैं राजस्थान से, ठीक है, ये प्लेन राजस्थान से होते हुए ये पूरा ये एक्सटेंड होते हैं, ये, ये प्लेन है वेस्ट बंगाल तक जाते हैं। इनको बोलते हैं the great plains of north India. और याद रखिएगा the great plains of north India is the youngest physical feature of India. सबसे यंगेस्ट फिजियोग्राफिक फीचर जो इंडिया का है सिक्स में से, that is what the great plains of north India. दूसरा फिजियोग्राफिक फीचर ये हो गया। अब तीसरे फिजियोग्राफिक फीचर की बात करें तो तीसरा फिजियोग्राफिक फीचर आपका आ गया इंडियन डेजर्ट्स। इंडियन डेजर्ट में ट्रॉपिकल डेजर्ट की एक एग्जांपल है दैट इज इन राजस्थान, वो आपका है थार डेजर्ट और द ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी इसको बोलते हैं, ठीक है। ये आपको यहां पे मिलेगा, दिस द ग्रेट अरावली के बिल्कुल ईस्ट में। और इन ग्रेट डेजर्ट्स को हम मरुस्थली भी बोलते हैं, ठीक है, मरुस्थली भी बोलते हैं। उसके बाद एक और डेजर्ट आपको देखने को मिलेगा जो आपका लद्दाख में, which is is an example of, of cold desert. Thar desert is an example of hot desert. यही चीज हम इसकी, ये तीसरी फिजियोग्राफिक फीचर है जिसको हमने डिटेल में पढ़ना है। Now the fourth physiographic feature is your peninsular plateau. मैं ये जो लाइन डिमार्केट कर रहा हूं इसके अंदर जो भी रीजन आ रहा है it comes under the peninsular plateau, याद रखिएगा, ठीक है, ये पेनिनसुलर प्लेट्यू में आ रहा है। व्हाट इज पेनिनसुला? दोस्तों पेनिनसुला ऐसा लैंड है जिसके तीन तरफ पानी हो। The land must surrounded on three sides by water is called as peninsula. और व्हाट इज प्लेट्यू? प्लेट्यू बच्चा क्या है? प्लेट्यू है basically the table like platform. क्या? The table like landform, sorry कौन सा? The table like landform is known as, known as plateau. वो लैंडफॉर्म जिसकी शेप टेबल जैसी हो, टॉप जो होगा बिल्कुल हॉरिजॉन्टल होगा, साइड जो बिल्कुल होंगी स्टीप, इसको हम बोलेंगे क्या? पेनिनसुलर प्लेट्यू। ये आपका फोर्थ फिजियोग्राफिक फीचर है जिसको, जिसके बारे में हमने पढ़ना है। नाउ The fifth physiographic feature, the fifth physiographic feature is your the coastal plains. देखिए the coastal coast दो हैं आपको देखने को मिलेंगी, the coastal plains are two, one is west coastal plain, आपका एक है वेस्ट कोस्टल प्लेन और एक है ईस्ट कोस्टल प्लेन। इसको भी हम बड़े अच्छे से डिटेल में समझेंगे क्योंकि आपके Physiography of INDIA में ये आता है। और the sixth one is islands. एक आइलैंड है आपका लक्षद्वीप जो अरेबियन सी में है, एक आइलैंड है आपका अंडमान और निकोबार जो बे ऑफ बंगाल में है। तो ये सिक्स फिजियोग्राफिक डिविजन्स है जिनको हमने बहुत अच्छे से पढ़ना है। तो हम सबसे पहले जिसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे that is what, that is the great Himalayan range और जो पार्ट है नॉर्दर्न माउंटेन कॉम्प्लेक्स का। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई ग्रेट हिमालयन रेंज कैसे बने। अगर आप देखेंगे तो बोलते हैं जब great Himalayan range ranges are formed due to collision of two plates, the Eurasian plate in the north and Indian plate in the south. इनका जो ये प्लेट है दोस्तों, अगर किसी को प्लेट के बारे में नहीं पता होगा तो मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बोलिएगा तो मैं आपको प्लेट के बारे में बता दूंगा। तो मैंने आपको क्या बोला कि यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट की कोलिजन की वजह से क्या बने, ग्रेट हिमालयन रेंज बने। और इनके बीच में एक सी थी, ठीक है, जिनका नाम था Tethys sea. It was an example of geosyncline. ये जियोसिंक्लाइन था। जब ये दोनों कोलाइड करना स्टार्ट कर गए तो टेथिस सी में डिपॉजिटेड जो मटेरियल था वो क्या हो गया, क्रम्बल हुआ, रैप हुआ और फोल्ड होके वो क्या बन गया, ग्रेट हिमालयन रेंज। ठीक है जी। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात आपको याद रखने की जरूरत है कि जो ग्रेट हिमालयन रेंज है, ये great Himalayan range is not a single series of mountain, ये तीन सीरीज ऑफ माउंटेन से बने, वन टू थ्री, और तीनों का अलग अलग नॉर्थ से साउथ अगर इनको हम समझने की कोशिश करें, जो सबसे नॉर्थ में उसको बोलते हैं इनर हिमालयाज और हिमाद्री, याद रखिएगा इसको क्या बोलते हैं, इनर हिमालयाज और हिमाद्री। जो मिडल में है इसको हम बोलते हैं मिडल हिमालयाज और लेसर हिमालयाज। क्या बोलते हैं, मिडल हिमालयाज और लेसर हिमालयाज और हिमाचल, और हिमाचल भी बोलते हैं। और सबसे जो साउथ में है उनको बोलते हैं शिवालिक्स और आउटर हिमालयाज। क्या बोलते हैं, और आउटर हिमालयाज। देखिए ये नॉर्थ से साउथ डिवीजन अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसे पढ़ना है। और ये जो तीनों सीरीज, मैंने बोला सिंगल सीरीज ऑफ रेंज नहीं है। Now what is range, बच्चा रेंज याद रखिएगा, सीरीज ऑफ माउंटेन, पहाड़ के साथ पहाड़, पहाड़ के साथ पहाड़, इसको बोलते हैं रेंज। तो बोलते हैं सिंगल सीरीज ऑफ रेंज नहीं है, ये तीन रेंजेस में बने। और ये जो तीनों रेंजेस हैं ये डिफरेंट डिफरेंट पीरियड में बने। सबसे पहले जो बना था that is inner Himalayas, उसके बाद बना मिडल हिमालयाज, उसके बाद बना शिवालिक्स और आउटर हिमालयाज। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया। अब अब देखिए अगर हम इसको साइडवेज देखें तो साइडवेज देखने को क्या मिलेगा? सबसे लॉफ्टीएस्ट, सबसे हाइट में द मोस्ट कंटिन्यूस, टॉलेस्ट और लॉफ्टीएस्ट जो माउंटेन है दैट इज इनर हिमालयाज। उसके बाद आते हैं मिडल हिमालयाज, उसके बाद आते हैं शिवालिक्स, फिर आगे आपको मिलेगा ये ट्रफ। ऐसे ट्रफ मतलब डिप्रेशन, गड्ढा। इस डिप्रेशन को फिल किया है रिवर्स ने। कौन सी रिवर्स ने? जो रिवर्स ओरिजिनेट हुई कहां से? हिमालय से। जो कहां से ओरिजिनेट हुई? हिमालय से। और फिल करते करते इसको इन्होंने प्लेन एरिया बना दिया, लार्ज एक्सटेंसिव प्लेन बना, जिसको बोलते हैं great plains of north India, जो सबसे यंगेस्ट फिजियोग्राफिक फीचर हैं। ठीक है जी, ये बात याद रखिएगा। अब एक और बात याद रखने वाली जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो आपका ग्रेट हिमालय रेंज है वो स्टार्ट होता है नमछा सॉरी नंगा पर्वत, जो आपका लद्दाख में जंस्कार के पास है, और नंगा पर्वत से ये जाता है कहां पे? नमछा बारवा। नमछा बारवा आपका कहां पे है? अरुणाचल प्रदेश। ठीक है। अच्छा, आप देखोगे इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका शेप क्या है? It is convex in shape, it is convex to the south, it is convex to the south, मतलब टू द पेनिनसुलर इंडिया। आपको हिमालय ऐसे, हिमालय आपको सीधे नहीं मिलेंगे, ऐसे नहीं मिलेंगे। हिमालय जो आपको मिलेंगे वो ऐसे बैंड में मिलेंगे, कन्वेक्स। क्यों? क्योंकि बोलते हैं यहां पे सबसे ज्यादा पुश इसको साइड में मिला था, अरावलीज वेस्टर्न साइड में सबसे ज्यादा पुश मिला था, और यहां पे इसको सबसे ज्यादा नमछा बारवा में पुश मिलता है, जिसकी वजह से सबसे ज्यादा फोर्स लगने की वजह से क्या हो गया है, ये बेंड हो गई, कन्वेक्शन शेप बन गई। उसके बाद बोलते हैं इनका स्ट्रक्चर क्या है, हॉग बैक स्ट्रक्चर है। What is the meaning of hog back structure? Hog back structure का मतलब है कि जो माउंटेन का नदर्न स्लोप है, जो हिमालय के नदर्न स्लोप है, वो क्या, वो स्लोप बिल्कुल जेंटल है, जेंटल मतलब सीधी, और जो सदर्न स्लोप है वो क्या है, स्टीप। हॉग बैक स्ट्रक्चर क्या हो गया बच्चा? जो नदर्न स्लोप क्या होगा, नॉर्दर्न स्लोप क्या होगा, जेंटल, और सदर्न स्लोप क्या होगा, स्टीप। ऐसे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, हॉग बैक स्ट्रक्चर, जो आपको ग्रेट हिमालयन रेंजेस में देखने को मिलेंगे। ठीक है, आपके समझ आ गया। अब दोस्तों चलते हैं हम इसकी पढ़ते हैं नॉर्थ साउथ डिवीजन। इसकी क्या पढ़ेंगे हम, north south division. North south division में क्या देखना है हम, सबसे पहले आया इनर हिमालयाज, पहले आया इनर हिमालयाज, फिर आया मिडल हिमालयाज, फिर आया शिवालिक्स।
आप देखिए middle Himalayas in comparison to inner Himalayas and outer Himalayas discontinued है, मतलब बीच में टूटे हुए। क्या है जी, बीच में टूटे हुए हैं। और इनका डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट डिफरेंट नाम है। जैसे जे एंड के में इसको बोला जाता है पीर पंजाल। क्या बोलते हैं? पीर पंजाल जे एंड के में। हिमाचल प्रदेश में क्या बोला जाता है? धौलाधार। क्या बोलते हैं इसको? धौलाधार। और उत्तराखंड में क्या बोलते हैं इसको? मसूरी एंड नागतिब्बा। ये बात याद रखिएगा आप। अब ये डिसकंटिन्यूड क्यों है? क्योंकि यहां पे सबसे फेवरेबल क्लाइमेट है ह्यूमन सेटलमेंट के लिए, जिसके वजह से ह्यूमन एक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। ह्यूमन एक्टिविटी होने की वजह से क्या हो गया है? इरोजन होती है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, जिसके वजह से कंस्ट्रक्शन हो रही है, जिसके वजह से क्या middle Himalayas discontinuous in nature है in comparison to inner Himalayas and Shivaliks. Inner Himalayas बिल्कुल भी डिसकंटिन्यू कंटिन्यूस चेन, चेन है किसकी? माउंटेन्स की, बिकॉज यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी नेग्लिजिबल है, क्योंकि बहुत हार्श क्लाइमेट है यहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट के लिए। ठीक है, अब शिवालिक्स जो है सबसे आउटर मोस्ट हिमालयस है। शिवालिक्स का डिफरेंट डिफरेंट जगह में डिफरेंट डिफरेंट नाम है। जैसे जम्मू में शिवालिक्स को बोलते हैं जम्मू हिल्स, याद रखिएगा जम्मू में क्या बोलते हैं? जम्मू हिल्स। दुंदवा बोलते हैं इसको उत्तराखंड में। दुंदवा क्या बोलते हैं? उत्तराखंड में। शिवालिक का नाम है दुंदवा उत्तराखंड में। जम्मू में बोलते हैं जम्मू हिल्स। और अरुणाचल प्रदेश में क्या बोलते हैं? अरुणाचल प्रदेश में इसको बोलते हैं, अरुणाचल प्रदेश में इसको बोलते हैं दाफला, एबोर, मीरी एंड मिशमी। ये नाम है किसका? शिवालिक्स का अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है जी, आपको ये बात क्लियर हुई। अब नेक्स्ट हम करते हैं, इसके बारे में देखते हैं क्या पढ़ना है हमने। अब देखिए, the highest peak of Great Himalayan Range is Mount Everest. क्या नाम है? ग्रेट हिमालयन रेंज के हाईएस्ट पीक क्या है? माउंट एवरेस्ट, जो वर्ल्ड की भी क्या है? हाईएस्ट पीक है। हाईएस्ट पीक कहां की है जी? वर्ल्ड की है। देखिए इसका नेपालीज नेम क्या है? इसका नेपाली नेम है सागर माथा। क्या नाम है? सागर माथा, याद रखिएगा, इट इज इन नेपाल। और तिब्बतन नेम क्या है इसका? तिब्बतन नेम है इसका चोमलुंगमा, याद रखिएगा। ये माउंट एवरेस्ट का नेपाली नेम क्या लिखा है? लिखोगे नेपाली नेम आप लिखोगे सागर माथा, और तिब्बतन नेम क्या लिखोगे आप? चोमलुंगमा। आई होप आपकी ये बात क्लियर हुई। But it is not the highest peak of India, because क्यों? क्योंकि माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। अब।
अब हिमालयाज की ग्रेट हिमालयन रेंज की जो हाईएस्ट पीक है वो कहां पे है? वो है जी सिक्किम में। और उसका नाम क्या है? उसका नाम है जी कंचनजुंगा। क्या नाम है? कंचनजुंगा, जो कहां पे है? सिक्किम में है। अगर आप कंचनजुंगा के बारे में देखोगे तो कंचनजुंगा के बिल्कुल पास से एक रिवर ओरिजिनेट होती है जिसका नाम है क्या? तीस्ता। आपको ऐसा याद रहेगा, ठीक है, तीस्ता। और सिक्किम में ही एक पास है, माउंटेन पास, बहुत फेमस, जिसका नाम है क्या? जिलीपला पास। क्वेश्चन आ सकता है ये, आपको याद रखिएगा। और जो जिलीपला पास है ये क्या है? It is basically tri junction between, ये पास कनेक्ट करता है इंडिया, नेपाल और चाइना को, याद रखिएगा ये ट्राई जंक्शन है। नहीं, इंडिया नेपाल नहीं, इंडिया भूटान एंड चाइना, ये क्या ट्राई जंक्शन इन तीन कंट्रीज के बीच में, ठीक है जी। अब Kanchenjunga is the highest Himalayan peak in India, क्योंकि जो हाईएस्ट पीक हिमालय के नेपाल में है, इंडिया में सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है? हिमालय की, हिमालय की, that is Kanchenjunga. But Kanchenjunga is not the highest peak of India. अब हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया कौन सा है? हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया है जी आपका K2 और गॉडविन ऑस्टिन। कौन सा है? K2 और गॉडविन ऑस्टिन। क्या है जी? K2 और गॉडविन ऑस्टिन। अब K2 और गॉडविन ऑस्टिन किस पहाड़ के ऊपर है? उसका नाम है काराकोरम रेंज। क्या नाम है उसका? काराकोरम रेंज। और अगर आप काराकोरम रेंज के बारे में देखोगे तो काराकोरम रेंज जो है it is not part of Great Himalayan range, it is part of Trans Himalayan range. किसका पार्ट है? Trans Himalayan range. और जो ट्रांस हिमालयन रेंज है, this range lies to the north of Great Himalayan range. मतलब अगर मैं साइड फिगर बनाऊं तो बना रहा हूं तो ट्रांस हिमालयन रेंज आपको यहां मिलेंगे, ठीक है, ट्रांस नॉर्थ में। और ये इससे मिलकर नहीं बने हो, ट्रांस हिमालयन रेंज इनसे भी पुराने हैं। किनसे? ग्रेट हिमालयन रेंज से पुराने हैं। और जो K2 है, ये K2 किसकी सबसे ऊंची चोटी है? काराकोरम की, and it, it is also the highest peak of India. ये कहां लोकेटेड है? पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में। But still we consider it what the highest peak of India. कौन सा? K2 और गॉडविन ऑस्टिन, जो कहां पे? काराकोरम में, ठीक है जी। चलिए दोस्तों आगे क्लियर हो गया। अब देखिए, अब हम बात करते हैं north, north to south division of Great Himalayan range. सबसे पहले आ गया जी आपका इनर हिमालयाज, फिर मिडल हिमालयाज, फिर शिवालिक्स।
अब आप देखोगे जो इनर हिमालय और मिडिल हिमालय के बीच में एक बहुत फेमस वैली है जो वर्ल्ड वाइड फेमस है, जिसको मिनी स्विट्जरलैंड भी बोलते हैं, that is what Kashmir valley, that is what Kashmir valley, याद रखिएगा। अब दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट, जो मिडल हिमालयाज और शिवालिक के बीच में आपको लॉन्गिट्यूडनल वैलीज मिलेंगी, लॉन्गिट्यूडनल वैलीज मिलेंगी जिनको हम दुन्स बोलते हैं। कहां पे? वेस्टर्न हिमालयस के पास, ठीक है, और द्वार्स बोलते हैं ईस्टर्न हिमालयस में। दुन्स का बोलते हैं आप वेस्टर्न हिमालयस में और द्वार्स बोलते हैं ईस्टर्न हिमालयस में। और ये दुन और द्वार्स किससे बने हुए हैं? It is made up of what? Dry lakes, ठीक है। और ये दुन्स और द्वार्स किसके बीच में है? Between middle Himalayas and Shivaliks. और द्वार्स की एक बहुत स्पेशलिटी बताता हूं आपको, specially in Bihar it is famous for what? Tea cultivation. ये किसके लिए फेमस है? टी कल्टीवेशन के लिए बहुत फेमस है। आप इस बात, बात को याद रखिएगा दोस्तों। नॉर्थ साउथ डिवीजन अगर हम पढ़ें तो हमने पहले क्या पढ़ा? हमने पहले पढ़ा जी क्या? इनर हिमालयाज, देन हमने मिडल हिमालयाज, देन हमने शिवालिक्स। आपको क्वेश्चन भी आ सकता है कि अरेंज करें नॉर्थ से साउथ, सबसे पहले इनर आएंगे, फिर मिडल आएंगे, फिर आपके आएंगे जी क्या? शिवालिक्स। अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब हम आगे चलेंगे तो मैं आपको बताऊंगा the extension of Himalayas in the eastern side of India is called Purvanchal. What is Purvanchal? Purvanchal, पूर्व मतलब ईस्ट, पूर्वांचल मतलब ईस्टर्न हिमालयाज। ईस्टर्न हिमालयाज कहां पे दोस्तों? हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स पे, जिनको हम सेवन सिस्टर स्टेट्स भी बोलते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, असम। हालांकि मेघालय में जो माउंटेन्स हैं गारो, खासी, जंतिया और उसके बाद रेगमा, मिरी और मिकिर, ये बेसिकली ये जो जितने भी हिल्स हैं ये हिमालय का पार्ट नहीं है, ये एक्सटेंशन है पेनिनसुलर प्लेट्यू की। इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। पूर्वांचल मैंने क्या बोला, जो हिमालय एक्सटेंड हो रहे हैं किसकी तरफ, ईस्ट की तरफ, उसको पूर्वांचल बोलते हैं। इसमें कौन कौन से माउंटेन्स आते हैं, हम नॉर्थ से साउथ अरेंज करते हैं। नॉर्थ से साउथ अरेंज करेंगे, सबसे पहले आएगा पटकाई बम, पटकाई बम आया, उसके बाद आया नागा हिल्स, ठीक है, उसके बाद आया मणिपुरी हिल्स, मणिपुरी हिल्स आया, और उसके बाद आया मिजो हिल्स, ठीक है। जो पटकाई बम है वो क्या करती है, बाउंड्री बनाती है between, between Arunachal Pradesh and Myanmar, ठीक है। पटकाई बम जो अरुणाचल प्रदेश में बाउंड्री बनाती है बिटवीन पटकाई, पत, अरुणाचल प्रदेश एंड म्यांमार। नागा हिल्स की जो हाईएस्ट पीक है दैट इज माउंट सारामती। क्या है जी? माउंट सारामती।
मणिपुर हिल्स आपको मणिपुर में मिलेगा और मिजो हिल्स की जो हाईएस्ट है पीक है उसको बोलते हैं ब्लू माउंटेन्स। तो आपको याद रखना है these all are part of Purvanchal valley. और what is Purvanchal? Purvanchal is basically eastward extension of great Himalayan range. तो दोस्तों ये जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी जो आज हमने पढ़ी है, इसके अलावा अब हम क्या करेंगे, अभी हमने फिलहाल क्या पढ़ा, नॉर्थ टू साउथ डिवीजन पढ़ी हमने किसकी, नॉर्थ टू साउथ डिवीजन हमने किसकी पढ़ी है जी, हिमालयस की, राइट। अब हम east west to east division पढ़ते हैं किसकी, हिमालयस की। तो आओ देखते हैं दोस्तों west to east division Himalayas की क्या बात करती है। देखिए पहले आप ये फिगर नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। हमने रिवर्स की बाउंड्री को पहले आप प्लीज ये पूरा नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, जो आपको दिख जाएगा। देखिए ईस्ट टू वेस्ट डिवीजन हमने किस बेसिस पे किया है, रिवर्स को लेते हुए, रिवर्स को रखते हुए। जैसे ईस्ट टू वेस्ट देखेंगे कश्मीर हिमालयाज और पंजाब हिमालयाज हम किस नदी से लेकर किस नदी तक बोलेंगे, फ्रॉम इंडस टू सतलुज के बीच में जो हिमालयाज हैं उनको हम यहाँ बोलते हैं कश्मीर हिमालयाज या तो हम उसको बोलते हैं पंजाब हिमालयाज, जिसमें आपका मिडिल हिमालयाज आ जाता है। मिडिल हिमालयाज में कौन से माउंटेन्स आ जाएंगे, पीर पंजाल और धौलाधार आ जाएगा, ट्रांस हिमालयन रेंजेस आ जाएंगी, ठीक है, और इनर हिमालयाज आ जाएंगे, वो इधर आते हैं आपके, ठीक है। उसके बाद from Sutlej to Kali river हमने जो हिमालयाज की डिवीजन की है उसको बोला कुमाऊं हिमालयाज। अब अगर कुमाऊं हिमालयाज आप देखोगे, कुमाऊं हिमालयाज के ईस्टर्न पार्ट को हम गढ़वाल हिमालयाज भी बोलते हैं और वेस्टर्न पार्ट को हम कुमाऊं हिमालयाज बोलते हैं। इसमें कौन सी पीक्स आ जाती हैं आपकी, नंदा देवी आ जाती है, बद्रीनाथ आ जाता है आपका, केदारनाथ आ जाता है, कामेत आ जाता है आपका, किसमें, कुमाऊं हिमालयाज में। कहां से कहां से, सतलुज से लेके काली तक। उसके बाद काली से लेके कोसी तक आपको मिलेगा नेपाल हिमालयाज। नेपाल हिमालय सबसे टॉलेस्ट सेक्शन है ईस्ट टू वेस्ट डिवीजन में, सबसे टॉलेस्ट सेक्शन कौन से है, नेपाल हिमालय। कहां से कहां है, काली से लेके कोसी तक। कोसी अगर एक नदी है, आपको पता है कोसी को बोलते हैं sorrow of Bengal because of its frequent frequent shifting of its course. वो अपनी कोर्स को इतनी जल्दी शिफ्ट करती है जिसके वजह से बहुत फ्लड आते हैं बिहार में, तभी इसको हमने बोला है सॉरो ऑफ बिहार। उसके बाद कोसी से लेके तीस्ता नदी के बीच में आपका क्या आता है जी, सिक्किम हिमालय आते हैं। सिक्किम हिमालय में अभी हमने डिस्कस किया था कंचनजुंगा, जो कंचनजुंगा हमने डिस्कस किया था, कंचनजुंगा के पास ही तीस्ता नदी का सोर्स है। आपको मेरी बात क्लियर होगी। अब तीस्ता से ब्रह्मपुत्रा के बीच में असम हिमालय से, जो ईस्ट वेस्ट डिवीजन आपको पता चल गया, पहले कौन सा कश्मीर हिमालय किससे किस नदी के बीच में, Kumaon Himalaya, Sutlej to Kali, Kali to Kosi Nepal Himalaya, Kosi to Teesta Sikkim और तीस्ता टू ब्रह्मपुत्रा के बीच में असम हिमालय आपके आगे। ठीक है दोस्तों, अगर नॉर्थ साउथ डिवीजन हम पढ़ें तो सबसे पहले आएगा inner, then comes middle, then comes Shivalik. Inner को हम क्या बोलते हैं, हिमाद्री बोलते हैं, मिडल हिमालय को लेसर हिमालय हिमाचल भी बोलते हैं, और आउटर हिमालय को हम शिवालिक्स भी बोलते हैं। Are you getting my point? उसके बाद हमने ईस्ट टू वेस्ट डिवीजन की। अब दोस्तों हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं किसके बारे में, ट्रांस हिमालयन रेंजेस के बारे में। देखिए ट्रांस हिमालयन रेंजेस को भी हम बिल्कुल साउथ से आएंगे अच्छे से पढ़ते हुए। देखिए मैंने अभी बोला trans Himalayan ranges Himalaya great Himalayan ranges के नॉर्थ में मिलते हैं। तो ट्रांस हिमालयन रेंजेस में सिंगल सीरीज ऑफ माउंटेन नहीं है, चेन ऑफ माउंटेन नहीं है, ये तीन सीरीज से बने। नॉर्थ से साउथ हम इनको करते हैं। सबसे पहले आ गया काराकोरम, फिर आपका आ गया जी लद्दाख, फिर आपका आ गया ज़ंस्कार और ज़स्कार। ठीक है, अगर आप देखेंगे लद्दाख काराकोरम जो है, काराकोरम की जो हाईएस्ट पीक है that is K two, और काराकोरम के फुटहिल्स में आपको वर्ल्ड के लार्जेस्ट ग्लेशियर्स मिलेंगे, लॉन्गेस्ट ग्लेशियर्स मिलेंगे आउटसाइड पोलर रीजन। उनमें से कुछ ग्लेशियर्स का मैं नाम ले लेता हूं, सियाचिन जो सबसे बड़ा ग्लेशियर है आउटसाइड पोलर रीजन, ठीक है, और ये सियाचिन ग्लेशियर हाईएस्ट बैटलफील्ड भी है। ये सियाचिन ग्लेशियर कौन सी वैली में है? Very important question, Nubra valley. इसके अलावा और कोई ग्लेशियर्स मैं आपको बताऊं, बियाफो, बालतोड़ो, ठीक है, हिस्पर, ये कुछ ग्लेशियर्स के नाम है। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया। अब काराकोरम के बाद आ गया लद्दाख। लद्दाख रेंज को तिब्बत में बोला जाता है कैलाश रेंज। यार क्या लद्दाख रेंज की एक्सटेंशन को तिब्बत में क्या बोला जाता है? कैलाश रेंज। अब लद्दाख रेंज के पास एक दियोसाई माउंटेन भी है। कौन सा माउंटेन है? दियोसाई माउंटेन है, जहां से कौन सी नदी निकलती है? सुरू रिवर। कौन सी नदी निकलती है? सुरू रिवर। और इस सुरू रिवर के बैंक में कारगिल टाउन बहुत फेमस लोकेटेड है, अगर आपको पता हो। ठीक है दोस्तों, ये बात आपको क्लियर हो गई। उसके बाद लद्दाख और ज़ंस्कार के बीच में से एक बहुत फेमस रिवर जाती है जिसका नाम है इंडस रिवर। जिसका क्या नाम है दोस्तों? Indus river. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लद्दाख के बाद नीचे क्या आ गया जी? ज़ंस्कार आ गया। I hope आपको समझ आया होगा। अगर अब आप नॉर्थ साउथ डिवीजन करोगे तो देखो कितना आसान है। सबसे पहले आ गया काराकोरम, फिर आ गया लद्दाख, फिर आ गया ज़ंस्कार, फिर इनर हिमालयाज, मिडल हिमालयाज और शिवालिक्स। इन तीनों को बोलेंगे ट्रांस हिमालयन रेंज, इनको बोलेंगे ग्रेट हिमालयन रेंज। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी हम कल कंटिन्यू करेंगे नॉर्थ प्लेन्स ऑफ गंगा, ठीक है, और the northern plains of India, ठीक है। Thank you so.